वेल्कम बैक फ्रेंड्स माई चैनल फेर अन केर टिप्स दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ एक बहुत ही ज्यादा अफेक्टिव और शिंपल रेमेडि जिससे आपकी स्कीन होगी फेर और करेगी नेशरली गलोग तो चलिए बात करते हैं आज के नए टॉपिक दोस्तो अगर आपको मेरे द्वारा दी जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन को प्रेश करें साथी साथ कमेंट करना ना भूले दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगी कि गर्मियों में तवचा का कैसे ख्याल रखना चाहिए और एकने से बचने के लिए कौन-कौन से तरीके अपनाने चाहिए और शाथ ही एकने से बचने के लिए कुछ घरेलू उपायों के बारे में भी आपको बताएंगे गर्मियों में लोगों को इश्कीन और हेल्थ की कई तरह की समस्याओं से जूजना पड़ता है आज कल देश में कोरोना शंक्रमन के बिगरते हालात की वज़ा से लोग घरों में कैद हैं ऐसे में दिलों दिमाग में कई तरह के नीगेटिव खयाल भी आ जाते हैं इन सब का अशर भी शेहत और तरचा पर पड़ता है इसलिए आज हम आपको गर्मियों में अपनी श्कीन का खयाल रखने और एकने से बचने के लिए कुछ घरीलू उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसकी मदद से आप गर्मी की मौशा में अपना खयाल रख सकते हैं इससे मुहासे जैसी तोचा संबंदी समस्याओं से भी बचाव होगा तो चलिए जानते हैं कुछ बेहद कार गर घरीलू नुश्के पहला है दोस्तो सौफ के सर्वत गर्मी में राहत पाने के साथ ही कब्ज और एसिडिटी जैसी दिकतों से भी निजात पाने के लिए सौफ का सर्वत पीने किशलाँ दी जाती है क्योंकि सर्वत पीने से डाइजेशन अच्छा दहता है और इसे पीने से ताज की कानवब और हलका पन भी महशूश होता है सौफ का सर्वत मुह से आने बारी बैड स्मेल से छुटकारा दिलाता है और बॉडी को भी डिटॉक्स करता है दूश्रा है खस-खस के पानी तीन घंटे बाद यह पानी पी ले अब पानी का इस्तिमाल तीन दिनों तक किया जा सकता है इसके बाद बोतल से खस को निकाल कर अलग कर दे और धूप में शुखा कर दो बारा इस्तिमाल करे इस पानी को पीने से ताजगी और हलका पन महशूश होगा पानी में दूशरी बार खस को इस्तिमाल करने के बाद अगर आप चाहें तो इसको बोडी श्क्रवर के तौर पर भी यूज़ कर शकते हैं इसके इस्तिमाल से एक गर्मी के दिनों में बोडी पर होने वाले दानों से निजात पाई जा सकती है इसके साथ ही घर में कपड़े के परदे की जगह खस के परदों का विस्तिमाल करना बेहतर रहता है तीश्रा है चंदन का पानी गर्मी के दिनों में चंदन के पानी से नहाने पर शरीर को कई फाइदे मिलते हैं इसके लिए चंदन की लकड़ी को पत्थर के चकले पर घीस कर चंदन निकाल ले फिर नहाने के आखरी दोर में दो मग पानी में इसको मिला ले फिर उसे अपने उपर डाल ले इससे ताजगी तो मिलेगी ही तो अचा संबंधी समस्याएं भी दूर होगी साथ ही आपका वदन चंदन की खुश्वुशे महकता रहेगा